नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूँ आपकी वही अंजलि। इस दिल में प्यार था कितना, वो जान लेते तो क्या बात होती। हमने मांगा था उन्हें खुदा से, वो भी मांग लेते तो क्या बात होती। जी हाँ, ये आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। सबसे पहले आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी बधाई हो। तो चलिए शुरू करते हैं। कौन कहता है कि इंसान रंग नहीं बदलता? किसी के मुंह पर सच बोलकर तो देखिए, एक नया ही रंग सामने आएगा। अरे साथ तो जिंदगी भी छोड़ जाती है, फिर इंसान क्या चीज है। जिंदगी मानो तो एक साइकिल की तरह होती है, बैलेंस बनाकर रखने के लिए लगातार चलना पड़ता है। आपको भी हमेशा जिंदगी में बैलेंस बनाकर चलना चाहिए और याद रखिएगा कि आपको अपने लक्ष्य से नहीं भटकना है। वक्त, हालात और रवैया ये सब बता देते हैं कि किसने आपके साथ कितना चलना है। जिंदगी तेरे ख्वाब भी कमाल के हैं, तू गरीबों को उन महलों के सपने दिखाती है जिसमें अमीरों को नींद तक नहीं आती। इंसान की सबसे बड़ी खता ये है कि वो भगवान से पहले इंसान के सामने रोता है। अरे भगवान के सामने रोइए जो सच में अपना है, जो कभी साथ नहीं छोड़ता। सोचकर बाजार गया था अपने कुछ आंसू बेचने, हर खरीदार बोला अपनों के दिए तोहफे बेचा नहीं करते।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली जो रंग है वो बन रहा है आज के लिए ग्रीन कलर यानी कि हरा, और जो लकी नंबर है वो नंबर नौ रहेगा। आज किसी भी विषय में फैसला ना होने की वजह से एक जगह अटके रहने की भावनाएं आज आपके अंदर पैदा हो रही हैं। अगर आप परिस्थिति में बदलाव चाहते ही हैं तो आपके विचारों में भी बदलाव आपको करना पड़ेगा। हर चीज़ पर काबू करने की कोशिश जो है आपकी, वो आपको तकलीफ थोड़ी बहुत दे सकती है। केवल अपने लक्ष्य को ज़रा ध्यान में रखते हुए काम करते जाइए, आगे बढ़ते जाइए। लक्ष्य किस रास्ते से प्राप्त होगा, किस मार्ग से मिलेगा, इस बात का ज़्यादा तनाव आज आप खुद के ऊपर प्लीज़ मत बनाइएगा, क्योंकि आपके रिश्ते नेचुरल तौर पर खुलते रहेंगे। आज कारोबारियों को पर्याप्त सावधानी बरतनी होगी, स्पेशली जिन्होंने जिनको जो काफ़ी काम मिला हुआ है ज़्यादा, या फिर अगर आपने कस्टमर से कोई काम लिया हुआ है और आपने इस डेट को जो भी है आपने काम कंप्लीट करके उन्हें देना है या कोई सर्विस प्रोवाइड करनी है, तो आपको इस चीज़ में सावधानी बरतनी होगी, क्योंकि अगर ज़रा सा लेट हो गया तो आपके लिए थोड़ी दिक्कत हो सकती है।
परिस्थितियां आज पूर्णतः आपके पक्ष में ही हैं। वैसे तो सिर्फ कोई भी फैसला लेने से पहले उस पर अच्छी तरह से विचार विमर्श करना बेहद ज़रूरी है। धार्मिक और आध्यात्मिक क्षेत्र में भी आपकी बहुत ही ज़्यादा आस्तिक, आस्तिकता यानी कि आस्था जो बढ़ सकती है, काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट हो सकते हैं आप और आपकी जीवन शैली में पॉजिटिव बदलाव देखने को भी मिल सकते हैं। इस समय व्यक्तिगत जीवन से जुड़े किसी भी कार्य में रिस्क मत लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही बड़े नुकसान होने की भी संभावनाएं लग रही हैं आने वाले दिनों में। घर के बड़े बुजुर्गों के मान सम्मान में किसी भी तरह की कोई भी कमी मत आने दीजिएगा, क्योंकि उनकी नाराज़गी से घर के वातावरण में काफ़ी हद तक उदासी छा सकती है। तो इसलिए बड़े बुजुर्गों का ख्याल आपको रखना चाहिए और दुख सुख साझा करते रहना चाहिए एक दूसरे से। आज काम मन चाहे वक्त पर ना होने की वजह से कई लोग जो हैं बहुत ही मायूस होंगे और आपके ऊपर भी तनाव बना ही रहेगा। लेकिन काम पूरा करने के लिए अपने ज़रा प्रयत्न जो है वो करते रहिए, मेहनत करते जाइए। आपको अपने फैसले की जो क्षमता है उसे बढ़ाने का प्रयास भी करना होगा। आपके लिए मार्गदर्शक कोई ना होने की वजह से अकेलापन महसूस हो सकता है। फिर भी परिस्थिति में बदलाव अपनी भावनाओं को काबू में करके किया जा सकता है। आज आप अपने कार्य को जितना ज़्यादा परिश्रम से करेंगे उसी के अकॉर्डिंगली आपको उचित रिजल्ट भी हासिल हो पाएंगे। युवा वर्ग अपनी किसी दुविधा के दूर होने से राहत महसूस कर पाएंगे और भविष्य से रिलेटेड फैसलों को लेने के लिए उनके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस और हिम्मत काफ़ी बढ़ती नजर आएगी। आज किसी नज़दीकी संबंध को लेकर आपके अंदर शक और वहम जैसी स्थितियां उत्पन्न हो सकती हैं और इसकी वजह से संबंध भी आपके खराब हो सकते हैं। बेहतर होगा कि नेगेटिव बातों को अपने दिमाग से निकाल दीजिए और नेगेटिव जो लोग बातें करते हैं उनसे भी ज़्यादा से ज़्यादा दूरी बनाकर रखिएगा। तो अब आगे बढ़ लेते हैं और बात कर लेते हैं आज के बिजनेस और करियर के बारे में। तो बिजनेस और करियर आपके बारे में कहते हैं कि कारोबारी विस्तार से रिलेटेड आज प्लानिंग्स बनेंगे, लेकिन उन पर निवेश करने से पहले आपको सभी जो चीज़ें हैं, आगे पीछे जो भी हैं, पहलू हैं, उस पर विचार करना पड़ेगा। किसी के साथ पार्टनरशिप करने के लिए भी समय ठीक-ठाक ही है। कोई ऑफिशियल यात्रा भी आज आपको करनी पड़ सकती है, जॉब से रिलेटेड या बिजनेस से रिलेटेड वगैरह। शैक्षणिक क्षेत्र से जुड़े लोगों को आज काम के द्वारा नाम के साथ प्रगति भी हासिल होगी, यानी कि जो टीचर्स वगैरह हैं उनको बहुत ही उम्दा रिजल्ट मिलेंगे, मान सम्मान भी बढ़ता नजर आ सकता है। आज मार्केटिंग से रिलेटेड सभी कामों को स्थगित रखिए क्योंकि लाभ की संभावनाएं कम लग रही हैं। इस समय अपना पूरा ध्यान, पूरा फोकस कार्यस्थल पर केंद्रित करिएगा। दूसरों की बजाय अपने विचारों को प्राथमिकता दें। नौकरी पेशा लोगों के अपने अधिकारियों के साथ संबंध अच्छे रहेंगे और ऐसे भी आपको बनाकर रखना है। अगर आप बनाएंगे तो तभी जो है मिलजुल कर टीम वर्क कर पाएंगे और आप प्रगति हासिल कर पाएंगे, फिर कोई भी आपको दिक्कत नहीं आने वाली है।
काम के प्रति आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, जिसकी वजह से आर्थिक आवक भी बढ़ेगी, यानी कि इनकम के स्रोत जो हैं वो बढ़ते नजर आएंगे। बस खर्चों पर आपको थोड़ा कंट्रोल करता है, करते रहना है। फालतू चीज़ों का फालतू खर्चा बिल्कुल भी मत कीजिए। जो चीज़ इंपॉर्टेंट है, घर के लिए चाहिए, आपको अपने लिए चाहिए, वही खरीदेगा। फालतू चीज़ मत खरीदें, वरना उसी चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं होगा और आपका भी नुकसान हो सकता है। तो ये छोटी छोटी बातें अगर आप ध्यान में रखेंगे तो सब कुछ आपका ठीक होता चला जाएगा। तो बिजनेस और करियर के बाद अब बात कर लेते हैं लव लाइफ की। लव लाइफ कहती है कि पारिवारिक वातावरण आपका सौहार्दपूर्ण रहेगा, जीवन साथी का साथ भी मिलेगा और आपकी परेशानियां भी हल हो पाएंगी अगर आप एक दूसरे से शेयर करते हैं तो। लव लाइफ में कुछ बदलाव ना दिखने की वजह से आप पर बना तनाव और भी ज़्यादा बढ़ सकता है कई लोगों का, इसलिए आपको जो है बदलाव करने की कोशिश करनी चाहिए, एक दूसरे में जो है पॉजिटिव चीज़ें रखनी चाहिए। रिलेशनशिप में हो रही तकलीफ़ों को मिटाने की कोशिश आपकी आज थोड़ी सी असफल रह सकती है कई लोगों की, और कई लोगों की ठीक भी रहेगी, कामयाबी रहेगी। ज़्यादातर व्यस्तता के बावजूद अपने परिवार के लिए आप समय ज़रूर निकालें, उन्हें बहुत अच्छा लगेगा, स्पेशली बच्चों को। इससे जो है परिवार में आपसे संबंध अच्छे रहते हैं, प्यार भी बना रहता है और आप एक दूसरे के साथ काफ़ी एंटरटेनिंग एक्टिविटीज़ कर सकते हैं घर पर ही। अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं स्वास्थ्य की। स्वास्थ्य कहता है कि कभी-कभी नेगेटिव विचारों के उठने से तनाव रहेगा, जिसका असर आपकी शारीरिक क्षमता पर भी बढ़ सकता है। योगा करें, मेडिटेशन करें, इससे आपको बहुत ही ज़्यादा उम्दा रिजल्ट और अच्छे नतीजे मिल सकते हैं। स्वास्थ्य की तरफ ज़्यादा ध्यान तो देना ही है। शरीर में विटामिन्स की कमी होने की वजह से कोई ना कोई तकलीफ का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए आपको रेगुलर चेकअप करवा कर अपने विटामिन्स की कमी को पूरा कीजिए, मेडिसिन प्रॉपर लीजिए तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। शारीरिक और मानसिक थकान हावी हो सकती है ज़्यादातर, इसलिए कुछ समय मनोरंजन और आराम से रिलेटेड कार्यों में अगर आप टाइम स्पेंड करते हैं तो वो जो है आपके लिए बहुत ही बढ़िया और उत्तम रहेगा। तो चलिए अब अंत में बात कर लेते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो विशेष उपाय आज आपके बारे में कहता है कि आज तो स्पेशली कई लोगों को जो सिंगल्स हैं, जो शादी के बारे में सोच रहे हैं, तो आपको व्रत वगैरह ज़रूर रखने चाहिए। साथ ही में आज जो है फूलों की माला आज अपने इष्ट देव को ज़रूर चढ़ाइएगा। इसी के साथ ही आप एक छोटा सा उपाय करें, घर से निकलते वक्त जो है दही वगैरह खाकर निकले और दायां पैर घर के बाहर सबसे पहले रखिएगा। और साथ ही में अगर आप चाहें तो अपने मस्तक पर, माथे पर आप हल्दी का तिलक लगाएं तो बरकत सारा दिन बनी रहेगी, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं आएगी, सब काम बनते चले जाएंगे। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।